बाबी को खाना बनाने के लिए तो सीरियां चड़नी पड़ेंगी पलबी अनुपमा का मजाग उड़ाने लगी असल में अनुपमा बॉनी है और इस घर में उसकी नई नई शादी हुई है पांस साल के उम्रे के बाद से अनुपमा की हाइट नहीं बढ़ी उसे लेकर उसके मादा पिता बहुत परिशान थे पता नहीं शादी कैसे हुगी इसकी इसे कुछ सिखाओ वैसे ही ये बॉनी है कुछ तो खूवी होनी चाहिए इसमें आद्मियों के दिल का रास्ता पेट से होकर कुजरता है अनुबेटी चला खाना बनाना सीख ले तब से अनुपमा खाना बनाना सीखने लगी और समय के साथ साथ वो खाना बनाने में माहिर हो गई उसके हाथ का खाना खांकर हर कोई उंगली चाटने लगा वाँ अनुबेटी कितना अच्छा खाना बनाती है तो देखना तेरी शादी किसी अच्छे घर में होगी और अनुपमा बड़ी हो गई उसके लिए बहुत मुश्किल से रिष्टा आया लड़का भी बोना था इसलिए लड़के वाले अनुपमा को घर की बहु बनाने के लिए राजी हो गए लड़के का नाम राजीश था राजीश थे अनुपमा की शादी हो गई अनुपमा के माता पिता गरीब थे उनके पास मिट्टी का चूला था इसलिए अनुपमा को खाना बनाने में तकलीफ नहीं होती थी लेकिन ससुराल आकर अनुपमा ने देखा कि ये तो मॉडरन रसोई है उसका हाद गैस की चूले पर पहुँच ही नहीं रहा है ये देखकर उसकी ननद हसने लगी बॉनी भाबी लगता है आप खाना नहीं बना पाऊगी तब ही उसके साथ जानकी आई और बोली खाना नहीं बना पाईगी मतलब खाना बनाने के लिए तो इसे लाई हूँ मैं माची मैं खाना बना लूँगी लेकिन मेरे हाथ उपर तक नहीं पहुच रहे है ठीक है मैं तुझे एक कुरसी लाकर देती हूँ उसके उपर उठकर खाना बना जानकी ने एक कुर्सी लाकर दी अनुपमा उस पर शड़ कर खाना बनाने लगी पल्लवी ने हसने हुए कहा भाबी आपका नाम आपसे बड़ा है अनुपमा अनुपमा को ये सब सुनने की आदत है उसने कुछ नहीं कहा रात कुफ अपने कमरे में गई उसका बौन्या पती राजेश बिस्तर पर था राजेश ने कहा सुनो अनुपमा, मुझे पता है कि लोग तुम्हें लेकर मजाख उड़ाते हैं मुझे लेकर भी ये लोग हमेशा से मजाख उड़ाते आएं मुझे पता है जी हम जैसे लोगों के साथ तो ऐसा ही होता है राजीश ने अनुपमा को गरे लगा लिया इतने दिनों में एक दूसरे को प्यार करने वाला मिला अगले दिन अनुपमा ने लाश्टे में दोसा बनाया ये लीजे माजी मैंने आप सब के लिए दोसा बनाया है अनुपमा के जेठाली सुमित्रा तभी निल से उठकर आई आओ आओ बड़ी भाबी दोसा खालो दोसा मैं ये सब में खाती मेरे लिए फ्रेंच टोस्ट बना कर ला अ फ्रेंच टोस्ट वो क्या होता है तभी अनुपमा की सास जानकी ने कहा माई के से कुछ सीख करने ही आई है क्या अब माजी माजी मैं सीख लूँगी फ्रेंच टोस्ट नहीं बनेगा तो मैं आज ब्रेकफास्ट नहीं करूँगी हाँ अनुपमा ब्रेट लेकर रसोई में चली गई सुमित्रा अमीर घर की लड़की है और दिखने में भी बहुत सुन्दर है इसलिए जानकी उसे बहुत पसंद करती है उसका बड़ा बेटा रमेश भी अच्छी सरकारी नौकरी करता है और उसका बॉना बेटा राजेश उसे तो कुछ काम मिलता ही नहीं है पता नहीं मैंने कौन सा पाप किया था भी निवाला लिया और उसे बहुत अच्छा लगा अरे हां यह तो बहुत स्वादिस्ट है एए अनुपमा फ्रेंच टोस्ट रहने दे मैं यही खाऊंगी यह सुनकर अनुपमा मुस्कुराने लगी राजेश ने कहा नुपमा तुम्हारे हात में जादू है रसोई में घुषते ही तुम कमाल कर देती हो इसके बाद से सुमित्रा अनुपमा को बहुत परिशान करने लगी वो पुरा दिन आराम करने लगी और अनुपमा अकेली सभ काम करती रही लेकिन उसने किसी से कुछ नहीं कहा एक दिन जानकी का बड़ा बेटा रमेश आया और बोला मा मुझे नौकरी से निकाल दिया है मैं बिजनस करना चाहता हूँ मुझे जमीन जायदाद का हिस्सा अभी चाहिए रमेश के मन में पाप था वो आफिस से सामान चुराता था इसलिए उसे बाहर निकाल दिया गया और अब वो जमीन जायदाद में हिस्सा मांगने लगा और सब कुछ अपने नाम कर लिया इस बात से राजेश गुस्सा हो गया भाईया आपने जो हिस्सा लिया है वो मेरा है मुझे उसकी जरूरत है अच्छा अब जबान लडाने लगा है यह क्या तेरी बीवी सिखा रही है तुझे रमेश ने राजेश को एक फूटी कौडी नहीं दी और राजेश के साथ साथ अनुपमा को भी घर से निकाल दिया जानकी ने कुछ नहीं कहा इन दोनों से पीछा छूट जाए यहीं अच्छा है इसे तो बच्पन में कहीं फेट देना चाहिए था अनुपमा राजेश बेखर हो गया अब क्या करें अनुपमा अब तो हम मर जाएंगे नहीं नहीं आपने तो कहा था कि मेरे हाथों में जादू है मैं खाना बनाऊंगी लेकिन कैसे हमारे पास तो फूटी कौडी नहीं है चिंता मत कीजे मेरे पिता जी ने शादी के वक्त मुझे एक सोने का हार दिया था मैंने ये बात किसी को नहीं बताई अनुपमा ने उस हार को बेच दिया और उन पैसो से एक ठेला खरी था और दोनों मिलकर उस ठेली पर फास्ट फूट बेचने लगे उन्होंने ठेली को नाम दिया बॉनी बहु की रसोई अनुपमा खाना बनाने लगी और राजेश उसकी मदद करने लगा आईए आईए स्पेशल बॉनी बहु के हाथ का खाना खाए लोग आने भी लगे और खाने भी लगे और सभी को खाना अच्छा भी लगने लगा अरे वाह इतना स्वादिश्ट खाना क्या तुम हर रोज मेरे ओफिस में दोपहर का खाना डिलेवर कर दोगे देखते हैं देखते बॉनी बहु की रसोई बहुत फेमस हो गई जगा जगा से फूट ब्लॉगर खाना खाने आने लगे तो आप देख सकते हैं दोस्तों इस बॉनी बहु ने बनाया है कमाल का खाना जिसे खा करके हम हो गया है दिबाना अगर आप भी खाना चाहते हैं ऐसा खाना तो आपको पड़ेगा यहां आना ऐसी राजेश और अनुकमा बहुत अमीर हो गए उन दोनों ने घर भी खरीद लिया उधर रमेश बिजनस से जादा जुए पर ध्यान देने लगा लेकिन जानकी ने अपने लाडले बेटे से कुछ नहीं कहा और ऐसी एक दिन रमेश सारा पैसा जुए में हार गया और वो सभी रास्ते परा गए राजेश को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया और जानकी पलवी और सुमित्रा खाने के लिए रास्ते पर भटकने लगे इतने में एक दिन वो बॉनी बहु की रसोई के सामने आए मैंने जिस बेटे और बहु को नालायक समझा उन दोनों ने अपने दम पर किस्मत बढ़ा ली और जिसे लायक समझती थी उसने मुझे रास्ते पर ला दिया इतने में अनुपमा वहां आई और बुली माजी आप लोग यहां क्यों खड़े हैं आईए दुकान पर आईए मैं खाना बना कर खिलाती हूँ अनुपमा ने तीनों को खाना खिलाया तीनों ने अनुपमा से माफ्य मांग ले अनुपमा ने कहा कोई बात नहीं गलती तो सबसे होती है आप हमारे परिवार हैं आज से हम सब एक साथ रहेंगे तो माहानो अनुपमा तो माहानो हम सब तुमारी रसोई में काम करेंगे इसके बाद सभी एक साथ रहने लगे सभी एक साथ रसोई में काम करने लगे और ऐसे ही बॉनी बहु की रसोई बड़ी होती गई बॉनी बहु ने दिखा दिया कि मेहनत का फल मिठा होती है